हेलो बच्चों, आज आपका इस कक्षा में स्वागत है। आज हम लोग भारत की खोज का पाठ सात, अंतिम दौर दो पढ़ेंगे। इस पाठ के माध्यम से हम ये जानेंगे कि भारतीय स्वतंत्रता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अंतिम दो दौर था, उसका, उसकी क्या स्थिति थी, वो कैसा था, इसके बारे में जानेंगे। आइए इस पाठ का सारांश जानते हैं। सबसे पहले राष्ट्रीयता बनाम साम्राज्यवाद का इसमें वर्णन किया गया है। मध्य वर्ग की जो बेबसी थी उसका वर्णन है और ऐसी परिस्थिति में गांधी जी का आगमन हुआ और किस प्रकार उस समय गांधी जी ने लोगों को या मध्य वर्ग को समझा और <clears throat> देश को, देश के लोगों को सहारा देने का कार्य किया, उसका वर्णन है। दूसरे विश्व युद्ध के शुरुआत होने के समय कांग्रेस की राज, कांग्रेस भी राजनीति में उतर आया था। इसका मुख्य कारण कांग्रेस का दो गुटों में बंटवारा था और इस जिसमें एक था गरम दल और एक था नरम दल। कांग्रेस उस समय दो भागों में बट गया था, एक था गरम दल और एक था नरम दल। विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद भारत में अंग्रेज़ों द्वारा दमनकारी कानून और <clears throat> Bharat में मार्शल लॉ लागू कर दिया गया। भारतीय जनता का शोषण लगातार होने लगा और तभी भारतीय राजनीति में गांधी जी का उदय हुआ। वे करोड़ों की आबादी में से निकल कर आए थे। वे जनता की भाषा बोलने वाले और जनता के सच्चे शुभचिंतक थे। अतः उन्होंने भारत में करोड़ों जनता की प्रभाव, वो जनता को प्रभावित किया और गांधी जी ने पहली बार कांग्रेस के संगठन में प्रवेश किया। इस संगठन का उद्देश्य था सक्रियता और शांतिप्रिय तरीके से कार्य करना। गांधी जी के आते ही ब्रिटिश शासन की बुनियादों पर चोट हुई और उन्होंने लोगों से कहा कि अपने अंदर का भय निकाल दो, क्योंकि आम लोगों की व्यापक दमनकारी दम दम घोटू जो भय, दम घोटू जो माहौल है, यह माहौल जो सेना का, पुलिस का, खुफिया विभाग का, अफसरों, ज़मींदारों, साहूकारों, बेकारी और भूखमरी का जो भय है, ये आम जनता को सता रहा है।
गांधी जी ने इसे दूर करने की प्रेरणा की दी और गांधी जी की ये प्रेरणा लोगों ने लोगों को भयमुक्त किया, भयमुक्त करने का कार्य प्रारंभ किया। इससे लोगों में मनोवैज्ञानिक परिवर्तन का परिवर्तन होने लगा और यह परिवर्तन असंख्य लोगों को प्रभावित कर रहा था। उसकी, उनकी इस प्रेरणा से अब सभी आम जनता में जागरूकता का विस्तार हो रहा था। अब हम पाठ का पठन पाठन करते हैं और उसके बारे में हम विस्तार से जानते हैं। तो सबसे पहले पाठ का पठन। पहला विश्व युद्ध आरंभ हुआ। राजनीति उतार पर थी। इसका कारण था कांग्रेस का तथाकथित गरम दल और नरम दल में विभाजन और युद्ध काल में लागू किए गए नियम और प्रतिबंध। पाठ का शीर्षक है अंतिम दौर दो और राष्ट्रीयता बनाम साम्राज्यवाद के बारे में यहाँ पे कहा गया है। मध्य वर्ग की बेबसी, गांधी का आगमन इसके अंतर्गत बताया गया है। कह रहे हैं कि पहला विश्व युद्ध आरंभ हुआ। जब पहला विश्व युद्ध आरंभ हुआ था तो राजनीति उतार पर थी। उस समय राजनीति की जो स्थिति थी वह गिरावट पर थी और इसका कारण क्या था? कांग्रेस का तथाकथित गरम दल और नरम दल में विभाजन। कांग्रेस जो है दो विभा, दो दल में बट गई कांग्रेस पार्टी और दो दल में उसका बंटवारा हो गया। एक था गरम दल और एक था नरम दल। गरम दल में गरम विचारों वाले लोग थे जो बड़े ही उग्र थे और तुरंत ही फैसला चाहते थे। और दूसरा था नरम दल। नरम दल में नरम विचारों वाले लोग थे जो कि शांति के साथ फैसला चाहते थे। युद्ध काल में लागू किए गए नियम और प्रतिबंध। उस समय जो है युद्ध काल था, इसीलिए युद्ध काल के समय जो नियम लागू किए गए थे, प्रतिबंध लागू किए थे, प्रतिबंध यानी कि रोक, जो रोक लगाया गया था उसका यहाँ पे वर्णन किया गया है। अंततः विश्व युद्ध समाप्त हुआ और शांति के परिणाम स्वरूप देश में राहत और प्रगति की बजाय दमनकारी कानून और पंजाब में मार्शल लॉ लागू हुआ। अब विश्व युद्ध के समाप्ति पर देश में शांति के पर जो शांति का वातावरण था उसके परिणाम स्वरूप देश में राहत और प्रगति नहीं हुई, बल्कि उसके स्थान पर देश में जो है दमनकारी कानून लागू किए गए।
पंजाब में मार्शल लॉ लगा दिया गया। पंजाब में मार्शल लॉ लागू होने से क्या होता है कि मार्शल लॉ ऐसा एक कानून है जिसमें बड़ा दमन का भाव रहता है, दबाया जाता है, यानी बहुत सख्त नियम बनाया जाता है। जनता में अपमान की कड़वाहट और क्रोध का आवेश भर गया और इस प्रकार जो दमनकारी नीति उन्होंने चलाई उससे जनता में क्या हो गया कि इस अपमान के कारण उनके अंदर कड़वाहट का भाव आ गया और उनके मन में क्रोध एवं उत्तेजना का भाव भर गया। आवेश यानी कि उत्तेजना। तो दमनकारी नीति के कारण जनता, आम जनता जो है आवेश में आ गई, क्रोध में आ गई और उनके अंदर कड़वाहट का भाव भर गया। ऐसे समय में जब हमारे देश में, देश के पौरुष को लगातार कुचला जा रहा था, शोषण की लगातार निर्मम प्रक्रिया से हमारी गरीबी बढ़ रही थी। लेखक बता रहे हैं कि ऐसे समय में जबकि हमारे देश में लगातार शोषण किया जा रहा था, लोगों को को दबाया जा रहा था, तो लोगों के पौर, उस समय लोगों का जो पौरुष था उस पौरुष को भी कुचला जा रहा था और जिसके कारण शोषण का लगातार निर्मम शोषण की लगातार निर्मम प्रक्रिया से हमारी गरीबी बढ़ रही थी। निर्मम माने निर्दय, जिसके अंदर दया ना हो। तो जो हमारे, जो यहाँ पे शोषण की प्रक्रिया थी वे बड़ी ही निर्मम थी, यानी उसमें कोई दया का भाव नहीं था और जिसके कारण हमारे देश में गरीबी बढ़ती जा रही थी और हमारी जीवन शक्ति क्षीण होती जा रही थी। क्षीण यानी कि कम, हमारे अंदर दमन के कारण हमारी जो जीवन शक्ति है वह क्षीण होती जा रही थी, जी माने कम या कमज़ोर, कमज़ोर होती जा रही थी। तो इस प्रकार, इस प्रकार से जो दमनकारी उनकी नीति थी, उस नीति के कारण हमारी जीवनी शक्ति कम पड़ती जा रही थी, कमज़ोर होती जा रही थी। किसान वर्ग दब्बू और भयभीत था। कारखाने के मजदूर भी स्थिति के, स्थिति की स्थिति भी बेहतर नहीं थी। किसान जो है दमनकारी नीति के कारण बड़े दब्बू हो गए थे। दब्बू यानी कि जो भय से आतंकित रहे उसको बोलते हैं दब्बू, दबे हुए स्वभाव वाला, यानी कि जो कि कोई विरोध ना कर सके, तो ऐसे स्वभाव वालों को दब्बू कहते हैं। तो किसान जो है दमनकारी नीति के कारण दब्बू हो गए थे और बड़े ही भयभीत हो गए थे। आवाज़ उठाने की उनमें क्षमता नहीं थी। कमज़ोर कारखाने के जो मज़दूर थे, उनकी भी स्थिति अच्छी नहीं थी। वे भी बेहतर नहीं थे, यानी कि उनकी भी स्थिति अच्छी नहीं थी। सर्वत्र दमनकारी नीति का बोलबाला था। मध्य वर्ग और बुद्धिजीवी लोग जो इस सर्वग्रासी अंधकार के में आकाशदीप हो रहे थे, खुद इस सर्वव्यापी उदासी में डूबे, डूब गए थे। जो उसी में जो बुद्धिजीवी वर्ग था, बुद्धिजीवी किसे कहते हैं? बुद्धिजीवी वे वर्ग होते हैं जो पढ़े लिखे होते हैं, थोड़े पढ़े लिखे शिक्षित वर्ग को बुद्धिजीवी कहा जाता है। तो मध्य वर्ग और बुद्धिजीवी लोग जो कि शिक्षित लोग थे, वे जो है इस सर्वग्रासी अंधकार में, जो दमनकारी नीति के कारण चारों तरफ़ उदासी का वातावरण था, वो सर्वग्रासी सर्वग्रासी माने सबको ग्रस लेने वाला, सबको नुकसान पहुँचाने वाला, सबको नष्ट कर देने वाला जो एक अंधकार था, वह उस अंधकार में ये जो शिक्षित जनता थी, थोड़े से मध्य वर्ग थे, ये लोग आकाशदीप के समान थे। परंतु वे भी इस माहौल से इतने दुखी हो गए थे कि वे भी उदासी में डूब गए थे, वे भी दुखी और लाचार हो गए थे। वे भी उदासी उसके अंदर, उनके अंदर उदासी भर गई थी, उस माहौल से वे भी बहुत ही दुखी हो गए थे। और तब गांधी जी का आगमन हुआ। ऐसे उदासी भरे माहौल में, ऐसे दुख भरे माहौल में, ऐसा जो जब चारों तरफ़ लाचारी ही की का माहौल था, ऐसे समय गांधी जी का आगमन होता है। वे ताज़ा हवा के ऐसे झोंके की तरह आए जिससे फैलकर हमें हाँ, जिसने फैलकर हमें सांस लेने में के योग्य बनाया। और गांधी जी का आना था इस प्रकार, गांधी जी का आना लोगों के लिए राहत दिलाने वाला था कि जैसे लग रहा था कि दम घोटू, दम घुटने वाला जो माहौल था उसमें उस गांधी जी के आगमन ने एक राहत दिलाई और लोगों ने खुलकर सांस लेना शुरू किया। लोगों के, लोग गांधी जी के आने से जो दम घोटू माहौल था, दम घुटने वाला माहौल था उदासी का और लाचारी का, व्यवस्था का, उसमें एक लोगों के उनका, उनकी बातों ने, उनके आने से लोगों के अंदर एक प्रेरणा जगी और लोगों ने जैसे लगा कि खुलकर सांस लेना शुरू किया।
वे ऊपर से अवतरित नहीं हुए थे, वे भारत की करोड़ों की आबादी के बीच में से ही निकल कर आए थे। कह रहे वे कोई अजूबे इंसान नहीं थे, ऊपर से अवतरित नहीं हुए थे, यानी कि कोई देवता या भगवान नहीं थे। ऊपर से अवतरित होना यानी कोई भगवान के रूप में वो नहीं आए थे, बल्कि वो करोड़ों की जनता के, जो करोड़ों की आबादी थी उसी के बीच से निकल कर आए थे और वे उन्हीं की भाषा बोलते थे और लगातार उनकी शोचनीय स्थिति की ओर ध्यान आकर्षित करते थे। कह रहे हैं कि वे इन्हीं करोड़ों की आबादी के बीच से चूँकि निकल कर आए थे, इसीलिए वे अनुभव कर सकते थे, उनके कष्ट को का अनुभव कर सकते थे और इसी कारण उन्हीं की भाषा वे बोलते थे। जो ये जनता थी, आम जनता थी, उन्हीं की ये भाषा बोलते थे और लगातार उनकी जो शोचनीय स्थिति थी, मतलब उनकी जो दयनीय स्थिति थी, यहाँ शोचनीय में अनीय प्रत्यय है, तो जो शोचनीय स्थिति थी यानी दयनीय स्थिति थी, उसकी ओर उनका वे जो है ध्यान आकर्षित करते थे। उन्होंने हमसे कहा कि इन मजदूरों और किसानों की पीठ से उतर जाओ। उस उन्होंने हमसे कहा कि इन मजदूरों और पिठान किसानों की पीठ से उतर जाओ, तुम सब जो उनके शोषण के सहारे जिंदा हो, उस व्यवस्था को समाप्त कर दो जो इस गरीबी और दुर्गति की जड़ है। उन्होंने लोगों से गुहार लगाई कि इनकी जो दयनीय स्थिति है मजदूरों की और किसानों की, उनके पीठ से जो बोझ है एक, उस बोझ को दूर करें और उनके शोषण का जो भाव है, शोषण का जो कार्य है, उसको वे कम करें। जिंदा हूँ उस व्यवस्था को समाप्त कर दो, तुम सब जो तुम सब जो उनके शोषण के सहारे जिंदा हो, उस व्यवस्था को समाप्त कर दो। एक वर्ग था जो शोषित शोषित वर्ग था और एक वर्ग था जो शोषक वर्ग था, जो उच्च पद पे थे आसीन, जमींदार आदि या उच्च पदस्थ जो लोग थे, वे जो है शोषण कर रहे थे और बाकी आम जनता जो थी वो कैसी थी, वो शोषित थी। तो उन्होंने ये गुहार लगाई, ये आवाज़ लगाई कि तुम जो है गरीबी और जो से जो किसानों और मजदूरों के पीठ पे जो बोझ बनकर बैठे हुए हो, उनका शोषण कर रहे हो, तुम उनके पीठ से उतर जाओ, यानी उनका शोषण करना बंद कर दो।
और जो उनकी दुर्गति है उसको दूर करो। उन्होंने जो कुछ कहा हमसे, हमने उसमें से ज़्यादातर बातों को आंशिक रूप से माना और कभी-कभी बिल्कुल नहीं माना। कह रहे हैं कि वे, उन्होंने अपनी जो बात कही उस बात को हमने उसका कुछ हिस्सा माना, आंशिक, आंशिक माने कुछ अंश ही माना और कभी-कभी तो उनकी बातों को एकदम नहीं माना, बिल्कुल ही नहीं माना। लेकिन यह एक गौण बात थी। गौण किसे कहते हैं? गौण मतलब वे जो जिसका कोई महत्व नहीं होता है ना, छिपा हुआ होता है। एक प्रमुख होता है, प्रमुख प्रमुख जो जिसका महत्व हो और जो गौण जो छिपा हुआ हो या तो जो महत्वहीन हो। तो ये ये बता रहे हैं कि यह एक गौण बात थी। उनकी शिक्षा का सार था निर्भयता और सत्य और इससे जुड़ा हुआ कर्म। कुल मिलाकर के देखा जाए तो गांधी जी की जो शिक्षा थी उस शिक्षा का मूल तत्व क्या था? निर्भयता। निर्भयता यानी भय रहित होकर कार्य करना। और दूसरी बात थी सत्य और इससे जुड़ा हुआ कर्म। दूसरी बात थी सत्य और इससे जुड़ा हुआ कर्म, मतलब सत्य के राह पे चल करके उसके राह, सत्य का सहारा लेकर के कर्म करना। वे हमेशा सामान्य जनता की खुशहाली पर नज़र रखते थे, लेकिन ब्रिटिश शासन के अधीन सबसे प्रबल एहसास था भय। ये बता रहे हैं कि वे हमेशा जनता की खुशहाली पर नज़र रखते थे, यानी ये चाहते थे कि जनता जो है प्रसन्न रहे, खुश रहे, इधर उनका ध्यान था और यही हमेशा प्रयास करते थे कि जनता खुशहाल रहे। और लेकिन ब्रिटिश शासन के अधीन सबसे प्रबल एहसास था भय। लेकिन उस समय का माहौल ऐसा था क्योंकि ब्रिटिश शासन था और ब्रिटिश शासन के माहौल में चारों तरफ भय का, आतंक का वातावरण था। तो व्यापक दमनकारी दमघोंटू भय, और वो भय भी कैसा था? व्यापक, माने पूरी तरह से दमघोंटू भय था, यानी दम दमनकारी जो उनकी नीति थी उसमें दम घुटने वाला भाव था और बहुत ज़्यादा ही दमन का भाव होने के कारण लोग जो है आम जनता एकदम त्रस्त हो गई थी। सेना का, पुलिस का, दूर दूर तक फैले हुए खुफिया विभाग का भय था।
हर ओर तरह तरह के भय थे, भय से व्याप्त पूरा समाज था, पूरा देश था। कहीं सेना का भय था तो कहीं पुलिस का भय, और दूर दूर तक कहीं खुफिया विभाग का भय था और कहीं किसी अन्य अफसर या जमींदार या कारिंदे का भय, कहीं साहूकार का भय और कहीं बेकारी और भूखमरी का भय। माने भय का भी जो रूप था वो अलग अलग था, लेकिन चारों तरफ भय और आतंक का माहौल था। और इस माहौल में आम जनता त्रस्त थी और इस भाव उससे जो है बेबस थी। वो कुछ इतनी लाचार थी कि वो अपने इस भय को दूर करने के लिए कुछ भी प्रयास नहीं कर सकती थी। जो हमेशा करीब खड़ा रहता था, यानी कि ये जो भूखमरी है या साहूकार या जमींदार, इन जो इन लोगों का भय है, ये भय हर समय जो आम जनता के करीब व्याप्त था, यानी कि उनसे इन्हें किसी प्रकार से छुटकारा मिलने का कोई मिल, मिलने वाला ही नहीं था। माने उनके उनके सा, उन, इन भय से, इन, इस अलग अलग प्रकार के भयों से उनका छुटकारा नहीं हो पा रहा था, नहीं हो सकता था और वह उनके जीवन का एक अंग बन गया था। चारों तरफ फैले इस डर के खिलाफ ही गांधी जी शांत किंतु दृढ़ आवाज़ गांधी जी ने उठाई, डरो मत। और जो ये चारों तरफ फैला हुआ डर का माहौल था, चारों तरफ व्याप्त जो डर का भाव था, उसके प्रति गांधी जी ने आवाज़ उठाई और लोगों को एक दृढ़ स्वर में आ, कहा कि आम जनता से कहा कि तुम डरो मत। यानी कि उन्होंने एक प्रेरणा जगाई लोगों के अंदर कि डरना नहीं है, हर मुसीबत का, हर कठिनाई का हमको सामना करना है और भय से सिर झुकाकर रहना नहीं है। ये उन्होंने बताया, ये उन्होंने लोगों के अंदर भाव जगाने का प्रयास किया। इस तरह लोगों के ऊपर से भय का काला लबादा उठ गया और पूरी तरह तो नहीं पर आश्चर्यजनक मात्रा में, क्योंकि भय का झूठ से नज़दीक का संबंध होता है। जैसे जैसे झूठ और लुक छिप कर काम करने की ज़रूरत कम होती गई, वैसे वैसे एक व्यापक परिवर्तन दिखाई देने लगा। यह मनोवैज्ञानिक परिवर्तन था। लेखक यहाँ बता रहे हैं कि जब गांधी जी ने उन्हें सिखाया, उन्हें बताया, उन्हें आम जनता को प्रेरणा दी कि डरो मत और बिना निडर होके काम करो तो इससे क्या हुआ कि लोगों के ऊपर से जो भय का काला लबादा लबादा माने एक ढक्कन, एक जो द, दब मतलब एक पर्दा था, वो हट गया। लोगों के ऊपर से जो काला साया था, काला साया था भय का, वह धीरे धीरे उठ गया। परंतु ये पूरी तरह से तो नहीं हट सका, पूरी तरह से नहीं उठ सका, लेकिन कुछ हद तक हट गया और ये भी आश्चर्यजनक ढंग से हट गया। आश्चर्यजनक मात्रा में हट गया मतलब कि काफ़ी कुछ ये भय का जो माहौल माहौल था, आतंक का माहौल था, वो कम हो गया। क्योंकि भय का झूठ से नज़दीक का संबंध है। लेखक कहते हैं कि भय का जो है वो झूठ से नज़दीकी संबंध है मतलब बहुत ही नज़दीक का संबंध है। और कोई भी काम लुक छिप कर जैसे जैसे झूठ और लुक छिप कर काम करने की ज़रूरत होती गई, वैसे वैसे एक व्यापक परिवर्तन, जैसे जैसे झूठ और लुक छिप कर काम करने की ज़रूरत कम होती गई। यानी कि लोग डरे हुए थे तो हर हर काम जो काम जो है डर से करते थे, छिपा कर कर करते थे, झूठ बोल के करते थे। तो ये झूठ का और लुक छुप के काम करने का जो वातावरण है वो धीरे धीरे कम होता गया, जो माहौल है वो कम होता गया, जो माहौल है उसमें बदलाव आता गया, वैसे वैसे जो है लोगों के विचारों में भी परिवर्तन आता गया और यह परिवर्तन बड़ा ही व्यापक था। यह मनोवैज्ञानिक परिवर्तन था। और लोगों के अंदर जो ये परिवर्तन था, ये मनोवैज्ञानिक परिवर्तन था। वो मन से दृढ़ होते गए और उनका मन जो डर से हर समय दबा और रहता था और डर से जो है भय से आक्रांत रहते थे, ये माहौल समाप्त होने के कारण उनका मैं भय भी धीरे धीरे समाप्त हो गया और वे निडर हो गए। गांधी जी ने भारत में करोड़ों लोगों को अलग अलग मात्रा में प्रभावित किया। कुछ लोगों ने अपने जीवन की पूरी बनावट को ही बदल दिया, कुछ पर आंशिक प्रभाव पड़ा या फिर प्रभाव मिट गया, पर पूरी तरह नहीं। अलग अलग लोगों में प्रक्रियाएँ, प्रतिक्रियाएँ भी अलग अलग हुई और हर आदमी के पास इस सवाल का अलग अलग जवाब था।
आगे कह रहे हैं कि गांधी जी ने भारत में करोड़ों लोगों को अलग अलग मात्रा में प्रभावित किया। जो करोड़ों की जनता थी, उसमें अलग अलग तरह की मात्रा में अलग अलग मात्रा में लोगों को प्रभाव, लोगों के ऊपर प्रभाव उन्होंने छोड़ा। किसी में ज़्यादा, किसी के जीवन पर का पूरा बनावट, पूरी बनावट ही बदल गई। यानी कि जो भय का माहौल था, उसके जीवन से भय का साया था, पूरी तरह से हट गया। या किसी में पर, किसी के जीवन पर इसका आंशिक प्रभाव पड़ा। किसी का जीवन थोड़ा सा बदला, किसी का जीवन जीवन पूरी तरह से बदल गया या फिर प्रभाव मिट गया। ये गांधी जी का प्रभाव था कि धीरे धीरे लोगों का जीवन ही बदलने लगा, पर पूरी तरह नहीं बदला। ये बदलने में थोड़ा समय लगता, इसीलिए वो पूरी तरह से तो नहीं बदला, परंतु किसी किसी का जीवन का रूप ही बदल गया और किसी किसी का आंशिक, किसी के जीवन पे किसी के आंशिक प्रभाव पड़ा। अलग अलग लोगों में प्रतिक्रियाएँ भी अलग अलग हुई। जितने तरह के लोग थे, उतने तरह की लोगों में प्रतिक्रियाएँ हुई इस माहौल के प्रति और हर आदमी के पास इस सवाल का अलग अलग जवाब था। लेखक कहते हैं कि हर आदमी का विचार क्योंकि अलग होता है तो इसीलिए सभी आदमी का विचार भी अलग था और सभी आदमी के जवाब भी अलग अलग थे। किसी का आ, कोई सबकी सोच जो है अलग अलग होने के कारण को सबकी जो है सबके विचार अलग अलग है और सभी के अंदर की सभी के सभी के मन की भावनाएँ अलग हैं और जिसके कारण जो है इसकी प्रतिक्रियाएँ भी हुई जो वे अलग अलग हुई। लोगों के अंदर का जो विचार है वे अलग वो अलग अलग होने के कारण लोगों के जो है लोगों की प्रतिक्रियाएँ भी अलग अलग हुई। मतलब कुछ लोग उसको बहुत अच्छा माने, कुछ कम अच्छा माने, कुछ सामान्य माने, इस तरह से लोगों के विचार अलग अलग आए सामने। अब अगला शीर्षक है, गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस सक्रिय। गांधी जी के ने पहली बार कांग्रेस के संगठन संगठन में प्रवेश किया और तत्काल उसके संविधान में पूरी तरह परिवर्तन ला दिया। उन्होंने उसे लोकतांत्रिक और लोक संगठन बनाया और अब उसमें किसानों ने प्रवेश किया और अपने नए रूप में वह एक विशाल किसान संगठन दिखाई देने लगा, जिसमें भारत, जिसमें मध्य वर्ग के लोग संख्या में छितरे हुए थे, लेकिन उनका ज़ोर काफ़ी था।
अब उसका खेतिहर चरित्र बढ़ने लगा। औद्योगिक मजदूर भी उसमें आए, लेकिन अपनी व्यक्तिगत हैसियत में अलग से संगठित रूप में नहीं। लेखक ये बता रहे हैं कि गांधी जी ने पहली बार कांग्रेस के संगठन में प्रवेश किया। माने अब तक जो है गांधी जी का प्रवेश कांग्रेस के संगठन में नहीं था, लेकिन पहली बार उन्होंने गांधी जी उन्होंने कांग्रेस के संगठन में प्रवेश किया और तत्काल उसमें संविधान में, उसके संविधान में भी पूरी तरह परिवर्तन ला दिया। और जो उस कांग्रेस का जो नियम था, जो कायदे कानून थे, उसके संविधान में, उसके नियम कायदे कानून में भी उन्होंने परिवर्तन कर दिया, परिवर्तन ला दिया। उन्होंने उसे लोकतांत्रिक तांत्रिक और लोक संगठन बनाया। इस कांग्रेस को उन्होंने लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक और लोक संगठन के रूप में प्रस्तुत किया, लोक संगठन का रूप दिया और अब उसमें किसानों ने प्रवेश किया। एक कांग्रेस में अब तक जो है किसानों का कोई प्रवेश नहीं था, लेकिन अब उन्होंने कांग्रेस में भी किसानों को प्रवेश दिया। इसके पश्चात जब इसमें किसानों का प्रवेश हो गया तो अपने नए रूप में ए, वह एक विशाल किसान संगठन दिखाई देने लगा। तो कांग्रेस जो है वह एक विशाल रूप में किसान संगठन के रूप में दिखाई देने लगा, जिसमें मध्य वर्ग के लोग संख्या में छितरे हुए थे। छितरे माने बिखरे होना, छितरे होना माने बिखरे होना। तो जो मध्य वर्ग के लोग थे वे क्या थे, इसमें उनकी संख्या जो है छितरी हुई थी, माने बिखरे हुए थे, लेकिन उनका जोर काफ़ी था। अब उसका खेतिहर चरित्र बढ़ने लगा। लेखक बता रहे हैं कि वो जो है छितरे हुए थे और उनमें जो है जो उसका पार्टी का जो कांग्रेस का जो रूप था वो खेतिहर रूप में बढ़ने लगा, आगे विकास उसका होने लगा। औद्योगिक मजदूर भी उसमें आए और उस कांग्रेस में उनका भी सहयोग हुआ, उनका भी उनकी भी हिस्सेदारी हुई, मजदूरों की भी, औद्योगिक मजदूरों की भी हिस्सेदारी हुई, माने उन्होंने भी भाग लिया, लेकिन अपनी व्यक्तिगत हैसियत में अलग से संगठित रूप में नहीं। लेकिन उनकी जो हिस्सेदारी थी वो व्यक्तिगत रूप में थी, वह किसी संगठित रूप में नहीं थी, वो अलग से संगठित रूप में नहीं थी। अब हम आगे का अंश अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।